नमस्कार दोस्तों, यूपी के बाहुबली करवरिया बंधुओं को अदालत ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई। सपा विधायक जवाहर पंडित हत्याकांड में बाहुबली करवरिया बंधुओं को कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा दी है। केंद्रीय कारागार नैनी जेल के मुख्य गेट पर जब उदयभान करवरिया को उनके समर्थकों ने देखा तो वो भावुक होकर रोने लगे। भावुक हुए समर्थकों से पूर्व विधायक उदयभान करवरिया ने कहा कि रोने से यार सजा थोड़ी ही कम हो जाएगी, रोकर हम सबको कमजोर मत करो। पूर्व विधायक उदयभान करवरिया ने कहा, ये संघर्ष का समय है, अभी बजरंगबली की इच्छा नहीं थी कि हम बाहर आएं, इसलिए सजा हो गई। उदयभान करवरिया ने कहा, कोई बात नहीं, हम मजबूत लोग हैं, आखिरी दम तक लड़ाई लड़ेंगे। उदयभान करवरिया ने अपने समर्थकों को खूब समझाया और उन्हें ढाढ़स बंधाया। नैनी जेल से बाहर निकले के बाद उनके समर्थक काफ़ी मायूस दिखे और काफ़ी भावुक हो गए। बाहुबली करवरिया बंधुओं को आजीवन कारावास की सजा मिलने के बाद नैनी जेल गेट के पास तगड़ी सुरक्षा का व्यवस्था किया गया और भारी संख्या में पुलिस बल तैनात किया गया। सजा मिलने के बाद करवरिया बंधुओं के समर्थक काफ़ी नाराज और काफ़ी दुखी दिखे और वह भावुक होकर रोने लगे। लेकिन पूर्व विधायक उदय भान करवरिया ने अपने समर्थकों को खूब समझाया और कहा कि हम मजबूत लोग हैं, आखिरी दम तक लड़ाई लड़ेंगे। आपको बता दें कि सपा के पूर्व विधायक जवाहर पंडित हत्याकांड के मामले में कोर्ट ने करवरिया बंधुओं को सजा सुनाई है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।